हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth में। यार अदानी ग्रुप में जो किस्सा है वो किसी से छुपा हुआ नहीं है, चाहे sucheta dalal को लेके देखें, चाहे एनएचडीएल को लेके देखें, और चाहे हम यहाँ पर बात करें तीन एफपीआईज के अकाउंट्स की। तो ये आपको सबको पता है कि क्या हुआ था। एनएचडीएल ने तीन एफपीआईज के अकाउंट्स को बैन किया का न्यूज़ आया था, फिर बाद में एनएचडीएल ने कहा हमने बैन नहीं किया, फिर बाद में कहानी में ट्विस्ट आया कि हाँ बैन किया था लेकिन वो 2016 में था। तो कुल मिला जुला के बहुत सारी यहाँ पे बातें आई जिसके वजह से हमें अदानी के कई सारे स्टॉक्स इफेक्टेड, यानी सारी स्टॉक्स जो थे इफेक्टेड होते हुए नज़र आए, जिनमें अगर हम बात करें अदानी इंटरप्राइजेस थोड़ा बहुत रिकवर कर गया और adani port थोड़ा बहुत रिकवर किया आज, लेकिन अदानी टोटल गैस और अदानी पावर में आपको लगातार लोअर सर्किट देखने को मिल रहा है। अदानी ट्रांसमिशन छः कंपनियां जैसे कि यहाँ पर आपको पता है लिस्टेड है, तो मैं एक बार देख लेता हूँ अदानी के और कौन कौन से हैं। ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन में क्या चल रहा है, तो ट्रांसमिशन भी लोअर सर्किट में चलता हुआ आपको नज़र आ जाएगा, ठीक है ना। वीडियो में आगे बढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे, कई सारी न्यूज़ेस हैं। अब इसको जो है ये एक पॉलिटिकली देखा जा रहा है, इसको पॉलिटिकली एक रुखे ले लिया है, उस बात को हम समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब, तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। अगर आप ट्रेडिंग में इंटरेस्टेड रखते हो, ट्रेडिंग में इंटरेस्ट रखते हो तो गाइस डेली मैं मॉर्निंग में साढ़े आठ नौ बजे के अराउंड लाइव आता हूँ और मार्केट our में आप लोगों के साथ में ही रहता हूँ। तो अगर आप चाहते हो हमारे साथ जुड़ना तो ज़रूर से ज़रूर हमें फॉलो कर लेना। डिस्क्रिप्शन में आपको Angel Broking, Upstox and IIFL में डीमैट अकाउंट ओपनिंग का लिंक मिलता है। हमारे लिंक के थ्रू आप चाहो तो डीमैट अकाउंट ओपन करके हमारे साथ जुड़ सकते हो। तो अदानी कंपनियों में नया मोड़ आया। कांग्रेस ने कांग्रेस ने कहा है कि विदेशी निवेशक की जांच हो, जो विदेशी निवेश वाली कंपनियां हैं उनकी जांच हो। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो फिच की एक बात आ रही है। फिच जो कि एक रेटिंग एजेंसी है, अगर मैं यहाँ पर लिख के दिखाऊँ आपको तो आपको ज़्यादा बढ़िया समझ में आएगा। मैं यहाँ पर लिखूँगा F I T C H, देखिए Fitch rating on Adani port, right. तो यहाँ पे आपको नज़र आएगा कि यहाँ पर फिच रेटिंग, यहाँ पर आप देखेंगे adani port को माइनस ट्रिपल बी कर दिया है, मतलब माइनस में रेटिंग दे दिया है। उसके बाद और भी ज़्यादा गिरावट गहरा रही है और ये गिरावट अभी और भी ज़्यादा गहराने वाली है, ऐसा मुझे लग रहा है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे इन कंपनियों पे आगे भी दबाव रहेगा ऐसा कहा जा रहा है एक आर्टिकल के माध्यम से। अदानी ग्रुप के सामने कई नई दिक्कतें पैदा हो गई है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि कांग्रेस ने अब इस मामले में मोर्चा खोल दिया है और उन्होंने भैया डिपॉजिटरी जो एनएचडीएल है और रेगुलेटर जो हमारा स्टॉक मार्केट का Sebi है, उनसे कहा है कि आप लोग इस मामले की जांच कीजिए। और यहाँ पर आप सबको पता है जब कोई पॉलिटिकली बंदा इन्वॉल्व होता है किसी को तोड़ने के लिए, किसी को गिराने के लिए, तो कहीं ना कहीं तो दिक्कतें बढ़ती हुई नज़र आ जाती हैं।
मार्केट में आज बहुत अच्छा खासा गिरावट आया। अगर आप देखोगे BANK NIFTY 33,900 तक चला गया। उसके बाद मार्केट ने अच्छी खासी रिकवरी भी कर ली। निफ्टी ने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सारी रिकवरी जो है निफ्टी में हो गई है, पूरा का पूरा रिकवर हो गया। निफ्टी 250 पॉइंट के अराउंड माइनस हो गया था, 15,400 से यहाँ पर आप देखोगे तो 15,600 के आसपास निफ्टी आ गया। तो काफ़ी अच्छी चीज़ हुई है, लेकिन इसके पीछे का रीज़न थोड़ी देर बाद वीडियो आ जाएगा आपको। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अडानी ग्रुप की कंपनियों के शेयर में लगातार तीसरे दिन भी गिरावट में रही और तीन कंपनियों के शेयर लोअर सर्किट के साथ बंद हो रहे हैं। अब आप सबको पता है लोअर सर्किट का मतलब क्या है, इसमें मैं ज़्यादा आगे नहीं जाऊँगा कि लोअर सर्किट क्या है क्या नहीं, बट इतना ज़रूर सामने नज़र आ रहा है कि अब तक करीबन सौ, अब तक करीबन हंड्रेड थाउजेंड करोड़ का जो है वो अदानी ग्रुप का मार्केट कैपिटलाइजेशन घट चुका है। तो यहाँ पे कांग्रेस के प्रवक्ता की मैं बात करूँगा, गौरव वल्लभ ने कहा है कि भैया सेबी से कहा है या एनएसडीएल से कहा है कि भैया इसकी जांच कीजिए, साथ ही अगर कुछ गलत मिलता है तो इस मामले को प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी को देना चाहिए। अगर कुछ गलत मिलता है तो ईडी को इसका सारा का सारा सौंप दीजिए और उनको जो है वो केस की जांच करने दीजिए। उन्होंने ये भी कहा कि भैया कि जो भी एनएसडीएल के वित्त मंत्रालय के तहत आता है उन तीनों विदेशी कंपनियों के खाते जो बंद करने की बातें सामने आ रही थी, तो सेबी के गाइडलाइन के मुताबिक उन सब चीज़ों से भी ज़्यादा मतलब उन सब चीज़ों में भी सब कुछ देखिए। और साथ ही साथ एक और न्यूज़ है, मैं आपको बात करूं तो भारतीय फर्म में कोई भी आ, विदेशी निवेशक जो है 10% से ज़्यादा का इक्विटी नहीं रख सकता, उसके ऊपर भी कोई एक्शन लेना चाहिए, वो कह रहे हैं। साथ ही साथ फिच ने रेटिंग माइनस कर दिया है, ये भी एक बहुत गलत बात है। और तो यही आ, मैं आपको कहना चाहूँगा, अभी भी जो है प्रेशर रहने वाला है अदानी के ग्रुप के सारी कंपनीज में। यहाँ पर अगर बात करें, मैं अदानी ट्रांसमिशन को लगाया हूँ, तो अदानी ट्रांसमिशन अगर देखें यहाँ पर ग्यारह सौ बावन रुपये के अराउंड काफ़ी अच्छा सपोर्ट ले सकता है। अगर ग्यारह सौ बावन रुपये का लेवल तोड़ता है तो कहीं ना कहीं और भी ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिलने वाला है। अदानी पावर की बात करेंगे, अदानी पावर में बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर फंसे हैं और बहुत छोटे छोटे निवेशक भी हैं। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो अदानी पावर बिल्कुल यहाँ पर एक सौ सत्तर रुपये के आसपास पहुँचने वाला था, अभी गिरावट, लगातार गिरावट, और यहाँ पर देखें तो एक सौ चौदह रुपये के आसपास हमें आता हुआ नज़र आ गया। अभी क्या यहाँ से रिवर्स करेगा एक सौ, एक सौ चौदह रुपये से, तो इसका जो सपोर्ट जोन बन रहा है वो एक सौ दो रुपये के आसपास का बन रहा है। हो सकता है एक दो दिन और आपको लोअर सर्किट का सिलसिला देखने को मिले, उसके बाद इसमें रिवर्सल आने के चांसेस बन सकते हैं। और वैसे भी आपको पता है कि एफ एंड ओ में जो स्टॉक्स ट्रेड कर रही है अदानी की, अगर एफ एंड ओ बैन होता है, एफ एंड ओ में ट्रेडिंग अगर बैन बैन होता है तो क्या होगा, तो हो सकता है इसमें थोड़ी सी हमें रिवाइवल देखने की को मिल सकता है ऊपर की तरफ। क्यों? क्योंकि जब एफ एंड ओ में बैन हो जाएगा तो शॉर्ट सेलिंग वाले जो कर रहे हैं भैया वो शॉर्ट सेलिंग कहीं ना कहीं नहीं कर पाएंगे।
क्योंकि जो आपको पता है कि कैश मार्केट में शॉर्ट सेलिंग करना पॉसिबल है ही नहीं। तो कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो भैया इसमें दोबारा से हमें तेज़ी का माहौल बनता हुआ नज़र आ सकता है। तो अदानी पावर में अगर आपका होल्डिंग है तो टाइट बैठिए, बहुत बड़ी कंपनी है, ऐसा नहीं है कि कंपनी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी या ज़ीरो हो जाएगी, बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत बड़ा अस्तित्व है। अदानी पावर की बात करूँ, अदानी अदानी के सारे छः के छः कंपनीज़ की बात करूँ तो भैया चांसेस हैं काफ़ी कि काफ़ी बढ़िया ये रिकवरी दे सकते हैं आने वाले टाइमों में। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर अदानी एंटरप्राइजेस की, तो बहुत सारे क्वेश्चन अदानी एंटरप्राइजेस के ऊपर आते हैं। इसने भी बहुत अच्छा खासा लो लगाया था बारह सौ छः रुपये के आसपास, और आज देखिए तो चौदह सौ के आसपास चल रहा है। मतलब इसने तो तकरीबन तकरीबन सारा ही कवर कर लिया। और अदानी इंटरप्राइजेज में बात करूँ, एक और न्यूज़ भी सामने हमें आई थी कि कंपनी जो है सीमेंट सेक्टर में एंट्री ले रही है, मतलब पूरा का पूरा होन ऑल सॉरी होल ओन सब्सिडरी होगी किसकी, अदानी इंटरप्राइजेस की होल ओन सब्सिडरी होगी। और यहाँ पे सीमेंट का कारोबार ये करेंगे, ऑल टाइप के सीमेंट्स बनाएंगे, तो कहीं ना कहीं अदानी इंटरप्राइजेस के लिए ये प्लस पॉइंट भी है। ऑल ओवर अगर अभी देखें तो अदानी हर एक चीज़ में है, चाहे अभी किसी भी चीज़ की बात करो। और अभी तो अदानी के कई आई पी ओज़ की भी बातें चल रही थी, जैसे अदानी पावर रिन्यूअल और साथ में साथ अदानी विलमार, तो इन दोनों में भी अभी थोड़ा सा अगर आप देखोगे ना तो काला दाग लगता हुआ नज़र आएगा। अगर इस सिचुएशन में अदानी के आई पी ओज़ आ जाते हैं ना तो वो थोड़े से दिक्कत वाले हो जाएंगे। तो अभी तो नहीं लाने वाला है अदानी, जहाँ तक मुझे लग रहा है अभी कोई इतनी जल्दी कोई आईपीओ नहीं आने वाला है इनका, थोड़ा सा टाइम ये लेंगे, क्योंकि इनको खुद पता है कि जो इनका क्रेडिट है वो कहीं ना कहीं हिट हो रहा है, कहीं ना कहीं दिक्कत हो रहा है। जिस तरह से मैं, आ, मतलब मैनुपुलेटिंग मैनुपुलेटिंग कहते हैं हम, या हम कहते हैं जिस तरह से लगातार इसमें लोअर सर्किट लग रहा है, रिटेल इन्वेस्टर जिस तरह से हिट हो रहे हैं, कहीं ना कहीं अदानी अदानी ग्रुप को भी पता है कि दिक्कतें हैं, इसलिए वो अभी कोई आईपीओ वगैरह थोड़ा टाइम ठंडा रहेगा जब तक कि लोग पुराने जख्मों को भूल नहीं जाते। आपको पता है शेयर बाजार है, एकदम से पुराने जख्म भर देगा, यहाँ से अभी तीस परसेंट का जंप आ जाए, चालीस परसेंट का जंप आ जाए, सारे पुराने जंप जख्म भूल जाएंगे और सब फिर से दोबारा से अदानी पावर, अदानी एंटरप्राइज और अदानी ग्रीन करने लग जाएंगे। होप करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you guys, thanks for watching this video.